अच्छा।
सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों मेरा नाम बहुल कुमार और आप देख रहे हैं Gyan Tech Support YouTube channel. So दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि FL studio mobile में dholki loops को जो है आप सॉन्ग के साथ कैसे मैच करा सकते हैं। दोस्तों dholki जो loops है वो किसी भी फॉर्मेट में हो सकता है, हो सकता है वो जो है एम पी थ्री में हो, हो सकता है वो वेब में हो, तो यानी कि कुल मिलाकर बात किया जाए कि वो किसी भी फॉर्मेट में हो सकता है। तो उसे जो है dholki loops को आप कैसे सॉन्ग के साथ जो है मैच करा सकते हैं और उसी के साथ साथ आप सॉन्ग को कैसे रिमिक्स कर सकते हैं। तो दोस्तों सारा कुछ बताना इस वीडियो में, तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहें और इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि दोस्तों मैं इस चैनल पे इसी तरह का वीडियो लाता ही रहता हूँ। तो दोस्तों चलिए अपने मोबाइल के स्क्रीन पे चलते हैं, उसके बाद आपको स्टेप बाय स्टेप आपको बताते हैं।
सो दोस्तों फाइनली मैं आ चुका हूं अपने FL studio mobile के अंदर और दोस्तों यहाँ पे मैं जो है एक सॉन्ग को रिमिक्स करके रखा हूँ, ठीक है। और यहाँ पे song remix करने के बाद जो दोस्तों यहाँ पे मैं dholki loops को भी यहाँ पे इस्तेमाल किया हूँ और उसे जो है फाइनली मैं यहाँ पे जो है अच्छे तरीके से सॉन्ग के साथ उसका बीट जो है मैच करा चुका हूँ, ठीक है। यहाँ पे हम थोड़ा सा प्ले करेंगे ताकि आप लोग को आइडिया लग जाए, ठीक है। और ये जो loops है दोस्तों वो है एम पी थ्री फॉर्मेट में, ठीक है। अगर वेब में होता है तो ये आसानी से मैच हो जाता सॉन्ग के साथ, ठीक है। लेकिन यहाँ पे ये एम पी थ्री फॉर्मेट में है, तो यहाँ पे एम पी थ्री फॉर्मेट का जितना भी, आ, loops होता है तो उससे क्या होता है कि यहाँ पे थोड़ा सा मोबाइल के अंदर जो है मैच कराना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, ठीक है। अब क्या करेंगे, यहाँ पे हम थोड़ा सा इसको प्ले करेंगे सॉन्ग के साथ, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि आगे आपको करना क्या होगा। तो चलिए सुनते हैं यहाँ पे,
स्टूडियो रजौली। अच्छा।
ठीक है। जैसे कि आपने सुना, और इसी सैंपल को हम फिर से लेंगे और इसी के साथ यहाँ पे आपके सामने जो है इसका जो बीट है उसे हम मैच कराएंगे सॉन्ग के साथ, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आपको करना क्या होगा, यहाँ पे हम नीचे की तरफ आते हैं और यहाँ पे हम प्लस पे क्लिक करके उस सैंपल को लेते हैं जो कि मैंने यहाँ पे इस सॉन्ग को रिमिक्स करने में यूज किया हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैं प्लस पे जाता हूँ। प्लस पे जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे हम ऑडियो क्लिप पे जाते हैं। ऑडियो क्लिप पे जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो है माई फाइल्स पे जाते हैं। ओके, माई फाइल्स पे जाते हैं दोस्तों। उसके बाद यहाँ पे हम नीचे जाते हैं और यहाँ पे हम माई सैंपल पे जाते हैं, ठीक है। माई सैंपल पे जाने के बाद जितना भी हमारे पास सैंपल है वो सारा कुछ आ जाएगा और जिस फाइल से मैं उस सैंपल को यूज किया था उस फाइल को ढूंढ लेता हूँ और यहाँ पे उस फाइल पे हम आ जाते हैं। ओके, उस फाइल पे आने के बाद दोस्तों उस सैंपल को ढूंढता हूँ कि वो कौन सा है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों हम, अ, ढूंढते हैं उस सैंपल को, तो वो जो सैंपल है वो ये है, ठीक है, आपको समझ में आ रहा होगा यही वो सैंपल है जिसे मैं यहाँ पे इस सॉन्ग में यूज किया हूँ। ठीक है दोस्तों, अब इसको हम ऊपर की तरफ लेते हैं, ये सॉन्ग के साथ वो जो मैं सैंपल लगाया हूँ उसके साथ पहले तो इसको हम यहाँ पे ले लेते हैं। ओके, अब ये स्टार्टिंग पॉइंट पे इसको हम लाते हैं दोस्तों। ठीक है, अब इसको हम थोड़ा सा प्ले करेंगे आपके सामने, दोनों को एक एक कर करके यहाँ पे हम प्ले करने वाले हैं। तो यहाँ पे पहले जो मैं लगाया था उसको प्ले करता हूँ, जो कि मैं यहाँ पे लगाया था। ठीक है, ठीक है, अब हम प्ले करते हैं जो अभी मैं लिया हूँ उसको। तो यहाँ पे सुनिए, तो यहाँ पे मैं प्ले करता हूँ। ठीक है, ये जो दोस्तों जो मैं पहले लगाया हूँ वो काफ़ी फास्ट यहाँ पे बज रहा है और ये जो दोस्तों मैं अभी लगाया हूँ वो बहुत ही स्लो बज रहा है। ठीक है, तो इसको जो है आपको सॉन्ग के साथ जितना भी, अ, बीपीएम पे सॉन्ग है, जितना भी स्पीड पे सॉन्ग है, जितना भी, अ, स्पीड पे जो यहाँ पे पैटर्न बनाया गया है उसके साथ यहाँ पे मैच कराना होगा। ठीक है, मैच कराने के लिए सबसे पहले आपको जो है जिस भी loops को आप मैच कराना चाहते हैं उस loops को आपको सबसे पहले तो पूरा का पूरा जूम कर लेना होगा। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों आपको जूम कर लेना होगा पूरा, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा हम इसको ऊपर की तरफ लेते हैं ताकि आप लोगों को समझ में आए। यहाँ पे ये जो loops है दोस्तों इसको पूरा आपको जूम कर लेना है। जिस भी loops पे आप काम करना चाहते हैं, ये चीज़ यानी मैच कराना चाहते हैं, उसको आपको जूम कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे तो इसका लाइनिंग स्टार्ट होता है और इसके बाद इधर जो है दोस्तों वो पूरा का पूरा खाली है। ठीक है, तो उसको जो है आपको अच्छे से यहाँ पे सेट करना है पहले। तो यहाँ पे इतना जो एक्स्ट्रा पार्ट है दोस्तों इसको कट कर लेना है। कट करने के लिए दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे दोस्तों आपको एक ऊपर की तरफ देखेंगे तो सी का आइकन दिखेगा, इस पर सिंपली क्लिक कर लेना है। उसके बाद इसको और अच्छे से जूम करना है। ठीक है, और अच्छे से जूम करने के बाद इस पर क्लिक करना है, जो लूप से उस पर क्लिक करना है। उसके बाद इसको जो है फिंगर से आपको अपने हिसाब से पीछे की तरफ ले लेना है जितना दूर तक ये है। ठीक है, तो यहाँ पे इसको अच्छे से ले लेते हैं। उसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ पे जो है दोस्तों हमारा फाइनली जो भी एक्स्ट्रा पार्ट था वो कट हो चुका है। ठीक है, अब यहाँ पे हमको करना क्या है, यहाँ पे जो है इस सी का आइकन को तो सबसे पहले हम बंद कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे इस सॉन्ग, ये जो अपना, अ, पैक है जो dholki loops है, इसको आपको यहाँ पे किसी एक नंबर पे लाना होगा। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे 18 नंबर से ये हमारा dholki पैटर्न स्टार्ट हो रहा था, तो मैं 18 नंबर से ही इसको सेट कर रहा हूँ। ठीक है, तो नंबर कोई भी हो सकता है, नंबर से आपको कोई दिक्कत नहीं है, तो किसी भी नंबर पे आप ये चीज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे ये फाइनली यहाँ पे हो चुका है। अब हम यहाँ पे फिर से एक बार प्ले करेंगे, उसके बाद सुनेंगे। तो चलिए प्ले करते हैं। ठीक है, यहाँ पे जो है अभी भी बहुत स्लो है और इसका वॉल्यूम थोड़ा कम है। तो वॉल्यूम सबसे बढ़ा, अ, सबसे पहले वॉल्यूम बढ़ाने के लिए आपको जो ये loops है इस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आना है। यहाँ पे आने के बाद दोस्तों आपको जो है ये अपना प्लस पे क्लिक करना है। प्लस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे लेबलर को आपको ले लेना है। ठीक है, लेबलर को ले लेते हैं। उसके बाद इसका वॉल्यूम हम पूरा फुल कर देते हैं। आप अपने स-, जो है सैंपल के हिसाब से आप यहाँ पे वॉल्यूम इसको बढ़ा घटा सकते हैं। ठीक है, उसके बाद हम चलिए एक बार फिर से हम प्ले करते हैं।
ठीक है दोस्तों, ये फाइनली यहाँ पे हो चुका है। पहला स्टेप में आपको करना क्या होगा, जैसे कि मैंने बताया है इसका जो भी एक्स्ट्रा पार्ट है उसको कट कर लेना है। ओके, कट करने के बाद किसी एक नंबर पे इसको जो है सेट कर देना है। ठीक है, जैसे मैं अठारह नंबर पे इसको सेट किया हूँ। उसके बाद दूसरा काम आपको करना क्या होगा, यहाँ पे दोस्तों आप ये जो loops है इसको जो है आपको जो ये जो loops है मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये जो loops है ये काफ़ी बाहर तक आपको दिख रहा होगा। यानी जब भी हम कोई पैटर्न बनाते हैं किसी भी सॉन्ग का, तो जैसे कि यहाँ पे मैंने बताया, आपको फिर से मैं बता देता हूँ, जैसे कि यहाँ पे मैंने बताया कि ये अठारह नंबर है यहाँ पे, और अठारह और उन्नीस नंबर के बीच में ही बनता है। ठीक है, यानी कि जैसे एक नंबर और दो नंबर के बीच में ही बनेगा, इतना ही। ठीक है, और ये जो है, ये जो loops है इतना यहाँ पे एक्स्ट्रा है। ठीक है, और इसी को आपको मैच कराना होगा, तभी आप तो अच्छे से रिमिक्स कर पाएंगे, तभी तो ये आपका जो है बीट इसका जो है वो मैच होगा आपका dholki loops का। ठीक है, तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले इस पर आपको टच करना होगा। टच करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे तो ये एक बिंदु आएगा यहाँ पे और यहाँ पे और यहाँ पे। ठीक है, तो इससे क्या होता है, ये बिंदु के ही सहारे जो है हम इसे कम ज़्यादा कर सकते हैं, कट कर सकते हैं, जितना चाहे उतना हम इसे रख सकते हैं। ठीक है, अब आपको करना क्या होगा, यहाँ पे जो है ये वाला जो बिंदु है दोस्तों इस पर आपको टच करना है। टच करने के बाद इसको यहाँ पे लाकर सेट करना है। ठीक है, ये जो आपको आइकन दिख रहा है ये वाला, इस पर, यानी कि ये अठारह नंबर से लेके उन्नीस नंबर तक इसको सेट करना है। ठीक है, तो हम इस पर क्लिक करते हैं दोस्तों और यहाँ पे हम इसको यहाँ तक खींच के लाते हैं। ये हमारा अठारह नंबर से उन्नीस नंबर के बीच में आ चुका है। ठीक है, अब हम इसको थोड़ा सा प्ले करेंगे आपके सामने, तो चलिए हम प्ले करते हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब ये इसे हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसको खींच भी सकते हैं जितना चाहे उतना। तो चलिए हम इसको सॉन्ग के साथ जितना था उतना हम इसको खींच लेते हैं और चलिए प्ले करते हैं। ठीक है, यहाँ पे आप सुन सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे ये जो loops है इसको हम यहाँ पे दोनों को साथ में सुनते हैं एक बार, थोड़ा सा अलग उसका आवाज़ है। और यहाँ पे हम इसको बंद कर देते हैं या फिर इसे हम डिलीट ही कर देते हैं। यहाँ पे मैं इसको डिलीट कर देता हूँ और उसके बाद यहाँ पे हम पूरे सॉन्ग के साथ इसको सुनने वाले हैं ये loops को। ठीक है, तो चलिए प्ले करते हैं।
अच्छा।
ठीक है दोस्तों, जैसे कि आपने सुना, तो दोस्तों यहाँ पे मैं एम पी थ्री फॉरवर्ड का जो भी loops था उसके, उसको जो है मैंने यहाँ पे अच्छे से मैच करा दिया आपके सामने। तो आप भी किसी भी तरह का loops हो एम पी थ्री फॉरवर्ड का, आप उसे अच्छे से मैच करा सकते हैं, जो मैं ट्रिक इस वीडियो में बताया हूँ उसको फॉलो करके। ठीक है, तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आए। पसंद आए तो लाइक करें और इस चैनल पर नए आए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि दोस्तों मैं इस चैनल पे इसी तरह का वीडियो लाता ही रहता हूँ। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।